सबी जीव जंतों में गाएं के बाद सांप ही एक ऐसा जीव है जिसका हिंदु दर में उंचा स्थान हैं सांप एक रहस में प्राणी हैं देशवर के गाउं में आज भी लोगों के शरीर में नाग देपता की सवारी आती है शीव में परमुख गणों में सांप भी है बारत मे नाग जातियों का लंबा इतिहास रहा है कहते हैं कि सो वरस से ज़्यादा उमर होने के बाद सरफ उड़ने की शक्ति आ जाती है सरफ कई प्रकार के होते हैं मनिदारी इच्छादारी उड़ने वाले कैफणी से लेकर के दशफणी तक कि साप जिसे शेशनाक कहा जाता है नेल मनीदारी साप को सबसे उत्तम स्थान माना जाता है हलांकि वैग्यानिक अब अपने शोद के आदार पर कहने लगे हैं कि साप विशव का सबसे रहस्त में पराणी है और दक्षिन एशिया के वर्षा वनों में उड़ने वाले साप पाये जाते हैं उड़ने में सक्स्रमीन सापों को क्रोसो पे लिया जाती से सबंदी तुमाना जाता है और कहा जाता है कि नागों में स्रेश्ट शेश नाग है जो कि उत्तम स्रेणी में आता है तो ये थी नाग सबंदी जान करी अगर अच्छी लगी तो लाइक जुरू करें ज्यादा शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलेगा मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही सनातन दर्म से सबंदी तो रहस्मे द्यात्मिक जान करे लाता रहूँगा वीडियो के अंद तक जुड़ रहने के लिए दन्यावाद हर हर महादेव